धनबाद के लोयाबाद 20 नमबर में कusta मिलन समारों का आयोजन किया गया, इस मिलन समारों में बतोर मुक कतिति के रूप में जारखन के पुर्व मंतरी सा कॉंगरेस नेता जलेस्वर महतों उपस्तित हुए, वहीं लोयाबाद चेतर में राम रहीम नाम से चर्चित कॉंग्रेसी नेता राजकुमार मातो एबं असलम मंसूरी भी कारकरम में मुख रूप से उपस्तित हुए कारकरम में बागमारा के भादपा विधायक डुलू मातो के सेक्रो समर्थकों ने सुजीत नोनिया एबं नागो पासवान के नेतित में टाइगर फोर्स को छोड़ कर कॉंग्रेस का दामन थामा वही कॉंग्रेसी नेता जलेश्वर मातो पर आस्था और विश्वास रखते हुए पार्टी में सामिल हुए सभी यूपकों को वहीं पूरु मंत्री ने माला पहना कर स्वागत किया वहीं कॉंग्रेसी नेता जलेश्वर मातों ने मंद से संबोधित करते हुए कहा कि बाजपा सरकार देश को लूटने का काम किया है इसका जीता जाकता उधारन है बागमारा बिधायक डुलू मातों है जो अपने आपको स्वक्च और साब छवी का नेता बताते हैं जो और डियो धारकों से पैसा वसुनना इनका काम है इसी सब कारणों से बागमारा के युवाओं यहां से पलायन कर रहे हैं लेकिन अब बागमारा की जनता जाक चुकी है अब बागमारा छेतर में यह सब नहीं चलेगा और यहां की जनता मूतोर जवाब देने के लिए तयार हो चुकी है और आने वाले चुनाओं में इसका जवाब बागमारा विधायक धुलू मातों को मिल जाएगा नहीं स आप में मांबला उनको मंगा पड़ेगा यह केस नमबर कि कहाना में यह बताए 그러। क्या पार्टी आने से बगमारा कब बदलेगा निश्चित बदलेगा कोंगरेसी ही मजदूरों की दर्थ को जानता है कोंगरेस नहीं निसलाइशन किया था पूरे देश में क्या संदेश देना चाहिए जुआओं को रोजगार से जोड़ेंगे यहां एक लाग टन से ज्यादा प्रतिशनी कोईला का उठाओ है और सारा का सारा कोईला उठा रहे हैं डूलो जी यह कोईला अगर बांट के पहले की तरह अगर नौजवानों में दिया कि तुम बोट में अपना कमाल दिखाओ रोजगार से जोडने का कम हम रे उपर छोड़ेंगे जलेश्वान मातों ने कहा कि कॉंग्रेस पार्टी की जीत से ही बाग मारा का भला होगा कारकरम की अजगता राजु रंजन प्रशाद एवा मंच का संचालन संकर केश्री ने कि करकरम में राजिंदर कुमार, नागेस्वर पासवान, सूरज पांडे, अविनास नोनिया, गुड़ु चोधरी, सुदामा नोनिया, रविंदर नोनिया, विनोध भुईया, सूरज भुईया, किसोर कुमार, नंदु चोधरी, सुनेना देवी समे सेकलो करकता गन मजूद झाली